तो आज हम यह seamless continuous transition सेखने वाला है तो पहले दोनो वीडियो प्रीमेर प्रो पे इंपोर्ट कर लो उसके बाद पहला वीडियो के end frame को export कर लो similarly second video के first frame को import करके first frame को export कर लो click on this camera button just like that उसके बाद google पर जाके hell you o ai search करो परला यह जो लिंक आएगा उस पर क्लिक करो आपके पास 100 points रहे यहाँ पर मेरे पास 50 है पर left side में video पर क्लिक करो और उसमे start में click करके अपना image अप्लोड कर दो और end में click करके अपना end frame upload कर दो उसके बाद हमें prompt चाहिए prompt के लिए हम चैट जीपिटर से लिख वाएंगे तो मैंने यहां पर लिखा है कि start or end prompt लिखना है zoom करना है logo पर उसके बाद mountain लिखना है snow trees और drone flying shot है तो मैंने इसम mention कर दिया है और last में group के पास ही जाना है तो उसमें यह दिया है तो मैंने specifically mention किया है कि for hell you o ai के लिखना है तो उसमें modify किया हुआ है तो मैं यह just copy paste कर लूँगा यहां पर और 25 लिखा है यहां पर इस button पर click करना है 25 points आपके coins जाएगे जो भी है तो यह output होने को आपको almost 3 to 10 minutes या इसे जादा भी लगसाता है depending on the queue आपको recreate करना तो आपस recreate कर सकता है इसके भी over point जाएगे so download कर लो guys make sure to like and subscribe the channel ऐसे tutorial चैनल पर आते रहेंगे let's back to the video तो फिर में download करके मैंने अभी यह प्रीमेर पे insert कर लिया है दोनों वीडियो के बीच में यहां पे color match नहीं हो रहा है तो मैंने इसका exposure point 3 से minus कर लिया है और इसका contrast 40 से मैंने plus कर लिया है तो यह almost match हो रहा है और उसके बाद आपी मुझे इसका speed match करनी है तो मैं इसे right click करके time remapping करोंगा तो end में मैं इसका speed बढ़ा दूँगा first video की ताकि यह transition से match कर पाए तो right click करके keyframe generate करके मैंने यह कर लिया है और similarly मैं end में होई करोंगा party से मुझे direct नहीं होगा तो मुझे nest करना पड़ेगा तो nest कर लिया है मैंने तो उसके बाद मैं right click करके time repacking कर लूँगा और similarly मैं इसे adjust कर लूँगा this is done almost और फिर इसके मुझे अभी अभी मुझे सिर्फ logo निकलना है तो उसके लिए मैं crop कर लूँगा 8% से top and bottom के लिए and here we go make sure to like and subscribe thank you